हेलो स्टूडेंट्स टेंसर एनालिसिस में हम टॉपिक को कंटिन्यूस कर रहे हैं, जिसमें थ्योरम सेकंड हम लास्ट वीडियो में पढ़ चुके हैं। अब थ्योरम थ्री है स्टेटमेंट है इसका the necessary and sufficient conditions that a system of coordinates be geodesic with the pole at P naught are that their second covariant derivatives with respect to the metric of the space all vanish at P naught. तो यहाँ पे हमें नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन बतानी है कि अगर कोई भी सिस्टम है वह geodesic तब होगा जब उसके सेकंड कोवेरिएंट डेरिवेटिव वैनिश हो जाएँगे पी नॉट पॉइंट पॉइंट पर, यानी वो ज़ीरो हो जाएँगे। तो ये रिजल्ट हम चैप्टर थर्ड में प्रूव कर चुके हैं। इसमें सिस्टम को हमने चेंज किया एक्स आई और एक्स बार आई, यानी जैसे यहाँ पर बार नहीं है तो हमने बार अप्लाई कर दिया और जहाँ पर बार अप्लाई हो रहा है वहाँ से बार को हमने रिमूव कर दिया, यानी विदाउट बार मैंने कंसीडर किया है। इस टर्म को हम लेके चलें, इसको इधर ट्रांसपोज करेंगे और इस टर्म को इधर ट्रांसपोज करेंगे, then we obtain this relation. यहाँ पे आप लिख सकते हैं it is derivative of del x bar r upon del x l with respect to x m. फिर यहाँ पे एक्स बार आर का डिफ्रेंशिएशन एक्स एल के रेस्पेक्ट में है, तो ये क्वांटिटी इस तरह से रिप्रेजेंट हो सकती है। इस डेरिवेटिव को भी हम इस फॉर्म में लिखेंगे। अब डेफिनेशन हम लेंगे सेकेंड कोवेरिएंट डेरिवेटिव के जो आप पढ़ चुके हैं, इन दोनों को मिला करके ये आ जाएगा x bar l r l m का कोवेरिएंट डेरिवेटिव है क्योंकि एम नीचे की तरफ आ रहा है। अब इसको आप इस फॉर्म में लिख सकते हैं। नेसेसरी कंडीशन है, अगर हम देखें कि कोऑर्डिनेट सिस्टम geodesic है तो जो सेकंड क्रिस्टोफल सिंबल है वो ज़ीरो हो जाएगा, इट मीन्स ये पार्ट ज़ीरो हो जाएगा और ये ज़ीरो है तो ये डेरिवेटिव इक्वल्स टू हमें ज़ीरो मिलेगा। उसके बाद सफिशिएंट कंडीशन है, कन्वर्सली सपोज दैट ये डेरिवेटिव ज़ीरो आ रहा है पी नॉट पॉइंट पर, तो इक्वेशन सेकंड को आप इस तरह से लिख सकते हैं। ये जो डिटर्मिनेंट है यानी जैकोबियन आप लिख सकते हैं that is not equals to zero, तो ज़ीरो क्या मिलेगा, this is second kind of Christoffel symbol equals to zero आएगा। तो हम कह सकते हैं कि जब second kind of Christoffel symbol zero आ रहा है तो coordinate system geodesic coordinate system होगा। उसके बाद example nine, show that the coordinate system x bar i defined by where the suffix zero indicates the value at the pole and A I L being constant, यानी ये जो हमने लिखा है वो कांस्टेंट है, such that their determinant does not vanish is a geodesic coordinate system. ये भी कंडीशन दी हुई है कि जो उसका डिटर्मिनेंट है वो जीरो नहीं होता, तो हमें प्रूफ क्या करना है कि ये जो सिस्टम आपको दिया हुआ है that is geodesic coordinate system. जिस तरह से थ्योरम नंबर फर्स्ट हमने प्रूव किया, सेम वे में इसको हमें प्रूव करना है। ये सिस्टम हमें दिया हुआ है, इसका डेरिवेटिव हम लेंगे एक्स जे के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ से ही डेरिवेटिव मिलेगा, that is a constant quantity, it is also constant, so their differentiation is zero, और एक्स एल का डिफ्रेंशिएशन आपको ये मिलेगा। इसमें भी हमें you into we लगाना है, एक बार इस टर्म का डिफ्रेंशिएशन करेंगे, एक बार इस टर्म का डिफ्रेंशिएशन लेंगे। ये जो टर्म है del x m upon del x j, ये कैनोनिकल डेल्टा की फॉर्म में आप लिख सकते हैं। यहाँ से del x n upon del x j को आप क्रोनिकल डेल्टा की फॉर्म में लिख सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हमें इन दोनों जो स्क्रिप्ट्स हैं उनको सेम बनाना है, तो उसके लिए एम को, यहाँ पे भी एम आ रहा है, यहाँ एम आ रहा है, तो ये डमी सफिक्स है, इसको हम चेंज करेंगे, यानी एम को रिप्लेस करेंगे जे से। इसी तरह से यहाँ पर, यहाँ पे एन और जे है तो इसमें एन को चेंज करेंगे हम जे से, या इस वाले टर्म में एम को जे से रिप्लेस करेंगे, इस वाले टर्म में एन को जे से रिप्लेस कर देंगे।
सो ये हमने ले लिया। Taking M ten M J M की जगह जे लिया है और एन की जगह जे लिया है then we obtain this relation del J J one हो जाएगा। फिर ये हमें रिलेशन मिलता है तो हमने इसको इस तरह से लिख दिया। ये दोनों सेम हो जाएँगे one by two one by two add होगा तो वन हो जाएगा कॉफिशिएंट इसका। अब इसको फिर से डिफ्रेंशिएट करें क्योंकि हमें सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव को ज़ीरो बताना है। तो इसका एक्स के के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन किया that is a constant quantity so the differentiation is zero so its differentiation is zero यहाँ से एक्स एक्स एन का होगा del x n upon del x k अब इसमें इसको हम क्रोनिकल डेल्टा की फॉर्म में लिखेंगे। एन डमी सफिक्स है, इसको चेंज करेंगे के से, जिससे डेल के के बन जाए और जिसकी वैल्यू हमको हम वन ले सकें। पी नॉट पॉइंट पर ये नोटेशन डाल दिया इक्वेशन सेकंड में। इक्वेशन सेकंड यहाँ पर आ रहा है। इसमें लिया तो ये ये रिज़ल्ट आ रहा है A I J as it is हो गया A I L L N J और इसमें लिखा x n at P naught इस तरह से नोटेशन आएगा। तो ये वाला पार्ट तो ज़ीरो हो गया, केवल ये वाला रिज़ल्ट हमें मिलेगा दैट इज़ नॉन ज़ीरो यानी फाइनली हम इस रिज़ल्ट को ऑब्टेन करते हैं। और उसके बाद जो सेकेंड डेरिवेटिव हमने निकाला है del two x bar i upon del x j del x k equals to A I L L k j at P naught so by covariant derivative differentiation इसको क्या लिख सकते हैं हम? X bar i comma j k इस फॉर्म में लिखा जाएगा then del x bar i upon del x j k so definition हम यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं, ये पहले हम पढ़ चुके हैं इसको। पी नॉट पॉइंट पे ये डेफिनेशन से आ गया। अब इस टर्म को आप इस तरह से लिख सकते हैं, ये एज इट इज़ हो गया। पी नॉट पॉइंट पर सब जगह नोट आ जाएगा, नहीं नोटेशन हम दे देंगे। फोर और फाइव को यूज़ में लेंगे तो फोर से तो ये आपको मिलेगा ए I R क्योंकि कॉवेरिएंट में आर है और डिनोमिनेटर में आर आ रहा है। इसमें आई न्यूमरेटर में है और जे और के डिनोमिनेटर में है तो इसको एल जे के आप लिख सकते हैं। एल डमी सफिक्स है सो एल की जगह आर ले लेंगे। दोनों सेम हो गए तो रिज़ल्ट क्या हो जाएगा ज़ीरो। तो आप देख सकते हैं कि जो डेरिवेटिव आ रहा है वो ज़ीरो आ रहा है तो हम इसको geodesic कोऑर्डिनेट सिस्टम कह सकते हैं। Show that the coordinate system x bar I defined by is a geodesic coordinate system with the pole at the origin. Origin point यहाँ पे लिया हुआ है, यानी जो जनरल पॉइंट हम पी नॉट अब तक लेते आए हैं, वो यहाँ पर हमने ओरिजिन लिया है। तो इस सिस्टम को जो हमें गिवन है क्वेश्चन में, उसको geodesic बताना है। तो इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। Del x bar i upon del x j x i का जे के एक्स जे के रिस्पेक्ट में किया तो del x i upon del x j बनेगा, जिसको हम Kronecker delta del i j लिख सकते हैं। फिर x m into x n का you into we से डिफ्रेंशिएशन ये वैसे हमने थ्योरम सेकंड को काम में लिया, अब डायरेक्टली भी यहाँ से डिफ्रेंशिएट करके नेक्स्ट स्टेप पे पहुँच सकते हैं। तो एक बार एक्स एम का हो जाएगा differentiation x bar x n का डिफ्रेंशिएशन मिल जाएगा। यानी इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। डायरेक्टली जो इक्वेशन आपको गिवन है क्वेश्चन में, उसका डिफ्रेंशिएशन करके हम यहाँ पहुँच जाएँगे। क्रोनिकल डेल्टा में हमें सेम बनाना है तो एन को रिप्लेस करेंगे जे से सेकेंड टर्म में और एम को रिप्लेस करेंगे जे से थर्ड टर्म में। Then we obtain this relation अब इसमें इन दोनों को हमें सेम बनाना है। सेकेंड और थर्ड टर्म को हम सेम बनाना चाह रहे हैं तो डमी सफिक्स जो कि एम है उसको चेंज कर दें, या तो यहाँ पे एन को चेंज कर दें एम में, या यहाँ पे चेंज कर दें एम को एन में। तो हमने सेकेंड टर्म में चेंज किया है, आप एम की जगह एन ले रहे हैं।
ये दोनों सेम क्वांटिटी हो गई, दोनों ऐड हो जाएँगे। अब इसको डिफ्रेंशिएट किया एक्स के के रिस्पेक्ट में तो del two x bar i upon del x j del k that is a constant quantity which differentiation is zero del x n upon del x k यहाँ से मिलेगा तो इसको आप क्रोनिकल डेल्टा की फॉर्म में लिख सकते हैं। फिर से इसको सेम बनाएँगे डमी इंडिसेस थ्रू एन को रिप्लेस कर देंगे हम के से then we obtain this result अब जो थर्ड है थर्ड यहाँ पे आ रहा है। अगर आप पॉइंट लेते हैं ऑरिजिन पे तो ये वाला पॉइंट हमें ज़ीरो दिया हुआ है तो ये वाला पॉइंट ज़ीरो हो जाएगा then we obtain this result अब उसके बाद कोवेरिएंट डिफ्रेंशिएशन है, ये रिजल्ट अभी हमने लास्ट ईयर में पढ़ा ही है, इसको हम काम में ले रहे हैं। पोल यानी जो ऑरिजिन आपने लिया उस पर कंसीडर करेंगे। ये वाली वैल्यू तो आ गई है आई जे के एट नॉट और इसको आपने डेल I R लिख दिया, ये भी हम बता चुके हैं, ये एज it is हो गया। डमी सफिक्स है आर इसको चेंज कर दिया डेल आई आई में, डेल आई आई वन हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि दोनों सेम है तो रिजल्ट क्या हो जाएगा zero. Thus given coordinate system x bar i is geodesic coordinate system with the pole at the origin. यहाँ पे आप देख सकते हैं जो डेरिवेटिव आ रहा है वो जीरो आ रहा है, तो geodesic कोऑर्डिनेट सिस्टम की कंडीशन आ गई है। उसके बाद नेक्स्ट डेफिनेशन है फील्ड ऑफ पैरेलल vectors की, या आपको parallelism vectors कह सकते हैं, जो कि चैप्टर के नेम में भी है। द वेक्टर ए आई, हम जानते हैं कि कोवेरिएंट कोवेरिएंट है ये, constitute a field of parallel vectors along the curve x i. ये कर्व का इक्वेशन आपने लिया हुआ है in a V N. V N क्या है? एन यूक्लिडियन स्पेस है। If a I is a solution of the differential equation, अगर ए आई इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन है, यानी इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। ये डेफिनेशन हम पढ़ चुके हैं, this is the definition of intrinsic derivative. ये तो हमने कोवेरिएंट के लिए लिखा हुआ है। ये जो वेक्टर है ए आई, वो कब फील्ड ऑफ पैरेलल वेक्टर बनेगा? जब वो इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। और ये कोवेरिएंट के लिए है, अगर हम इसको कॉन्ट्रा के लिए लिखेंगे तो आप इस फॉर्म में लिख सकते हैं, ये भी वही डेफिनेशन से हमें मिल जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट थ्योरम है, a geodesic is an auto parallel curve, या इसका दूसरा स्टेटमेंट भी है, दोनों स्टेटमेंट आप मेमोरी में रखिए, किसी भी स्टेटमेंट के थ्रू क्वेश्चन पूछा जा सकता है। The unit tangent vectors form a field of parallel vectors along a geodesic. तो इसमें यूनिट टेंजेंट वेक्टर की बात कर रहे हैं, वो क्या बना रहे हैं? Form a field of parallel vectors along a geodesic. यहाँ पे डिफरेंशियल इक्वेशन हम पढ़ चुके हैं geodesic की, d two x i upon d s square, इसको आप इस फॉर्म में लिख सकते हैं। चेन रूल हमने लगाया del upon del x j और del x d x j upon d s, ये एज इट इज आ गया। Now d x j upon d s को कॉमन लिया है, then we obtain this result. और ये डेरिवेटिव की डेफिनेशन बन रही है कि कौन सा derivative, covariant derivative, d x i upon d s किसके रेस्पेक्ट में, जे के रेस्पेक्ट में। अब टी आई है d x i upon d s, that is unit tangent vector, इसकी जगह हमने टी आई लिखा तो T I comma j d x j upon d s. Equation first बता रहा है कि जो यूनिट टेंजेंट वेक्टर है टी आई, वो डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है इन द कॉन्ट्रावेरिएंट फॉर्म। अगर डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है तो अभी हमने डेफिनेशन पढ़ी है कि ये कैसा होगा, फील्ड ऑफ पैरेलल vectors होगा, किसके अलाउंग, geodesic के अलाउंग होगा। इसके बाद रिमेनिंग पार्ट है वो यूनिट थर्ड हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर, तो यूनिट थर्ड का लास्ट पार्ट होगा वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।